हालो गुड मॉर्निंग आपको परतिवा फाउंडेशन में आपको हारदिक स्वागत है आज हम लोग दूसरा टॉपिक लेकर आया है इससे पहले जो विडियो बनाया है उसमें आपको देखे होंगे पाइका बिद्रो सन्यासी बिद्रो आज हम लोग बात करने वाले हैं कोल समंधित बात करेंगे हम लोग कि कोल बिद्रो कब हुआ था वफ बिद्रो कब हुआ था तो बात करेंगे कि गह nhất मैं अगर यह कोई भी घहतना गड़ता है तो कब होता तो बद्धु भागत बुद्धु कहिए या बुद्धु भागत पर मुख नेता हुआ करता था और है मद्रा महतो जोया भागत इस तरह से अने नेता है जो इसका इनके साथ करने में सयोग दे रहे थे कर दो बुद्धु भागत इनको मिर्दु के बाद एक और नेता हुए गंगा नरायन गंगा नरायन यह गंगाशनरायन क्या होता है बुद्धु भागत के मरने के बाद Article 1 का में इंसका अधिस कर रहा रहा था गंगा नरायन कर रहा था तो गंगा नरायन कर रहा थे अब इसके बाद देखेंगे कि यह जो है यह कोल जन जाती जो है आप देखेंगे कि कोल जन जाती है यह कोल जन जाती है अब यह कोल जन जाती पुछा जाता है कई सवाल पुछा गया है कि कोल जन जाती जो है व खरवार समुह के खरवार समुह के एक प्राचीन एक प्राचीन जन जाती खरवार समुह के प्राचीन जन जाती से इनका संबंध रहा है अब को देपता को ख professions कि आपको कहते हैं कि रामभक्त सब्रि माता से मेरा संबंध रहा है तो किस इनका संबंध रहा है राम भक्त रामभक्त सबरी माता से अपने आपको समंध बताते हैं कौन समंध बताते हैं पूल जनजाती बताते हैं अपने आपको समंध बताते हैं अब आते हैं यह जो बात कर रहे हैं कि अब के बात देखेंगे कि यह छेत्र कहां कहां रहा इसका यह छेत्र के बात करेंगे खेत्र जो है छोटा नागपूर का पठार खोटा नागपूर का पठार या छेत्र रहा जहां पिया घटना पोल जन्जादी ने घटना का अंजाम दिया है या वहां उस छेत्र में बिद्रो हुआ खोटा नागपूर का पठार था अब देखेंगे कि छोटा नागपूर का पठार जो है इस छेत्र में यह आंदोलन होता है पुछा भी जाता है आपको सवाल यह जो आंदोलन हुआ था किस छेत्र में हुआ था तो आपको बताना परेगा खोटा नागपूर के पठार छेत्र में हुआ था अब आते हैं किया जो है घटना जो है अगर घटना हो रहा है तो उसका कोई न कोई बज़ा होता है कोई न कोई कारण होता है तो कारण भी जानेंगे हम लोग की कारण क्या-क्या रहा है अब देखेंगे की कारण के बाद करेंगे की कारण क्या-क्या रहा है अब आएंगे कि कोल बिद्रोह के अगर देखिए अभी तक जो भी संथाल हो या कोल बिद्रोह हो या सन्यासी बिद्रोह हो आप जितने भी बिद्रोह देख रहे हैं सब के पीछे एक ही कारान आप देखेंगे तो आर्थिक सोसन आएगा आर्थिक सोसन और उसके बाद समाजि सोसन किया जाता है राजनितिक सोसन किया जाता है तो लोग क्या होता है उब जाते हैं लोग ऐसे इस्तिती पर चला जाते हैं ऐसे कागार पर खारा हो जाते हैं लोग को मरने के कागार पर चले जाते हैं अब उनको समझे छोटा सा उधारन दे रहे हैं इमान लिजिए कि जो भ पाहरी के किनारों में या देखेंगे कि जो भी चोटा नागपुर पठा रहा है उसी के आसपास पाहरी छेत्र में जंगल को काट करके अपना खेती बना करके वो खेती को कर रहे कर रहे होते हैं लेकिन उनको टोक्ता करने वाला कुई नहीं होता है लेकिन म् Guinea is statistics सासन हो जाता है उसके बाद बहुत सारे हम लगा आज परेंगे उसके साथ क्या होता है कि जब वहाँ असथाई कि पंदोबस्ते पासि जब यह लागु कर दिया जाता है ता अस्थाई बंदोबस्त लागू होने के साथ साथ वहां देखेंगे आप तो जमिंदार, ताहुकार, महाजन, पूलिस, नियाले, सब चीज की इस तरह के आस्थापना होता है और यहां नए नए चीज के आस्थापना होने के साथ अब क्या होता है कि जो आदिवासी रहने वाले जंगल में थे अब उ के जम्इन हर अपना लोग सुरू कर देता है और यह सारे कारण होते हैं जिसके कारण में आधिवासी लोग या जंजाती लोग क्या करते हैं? अंग्रेजयों के खिलाब, साहुकारों के भागाना है तो आईए हम लोग देखते हैं topic by topic तो कोल बिद्रोह जो है आपको देख रहे हैं कि कब हुआ था 1831-32 में होता है इसका नेता कौन था बुद्धु भगत या बुद्धो भगत कहिए मिर्थु कब हुआ था मिर्थु भगत कहिए था 1831-32 में हो जाता है इनको मिर्थु के बाद क्या हो जाता है कि अब इसका निर्थित्व जो है कोल बिद्रोह का निर्थित्व किसने करने लगता है गंगा नरायन करने लगता है अब आता है कि गंगा नरायन इसका निर्थित्व करता है और यह 32 आते इसको इस आंहोन को क्या कर दिया जाता है दवा दिया जाता है अब आते हैं लोग की कारन में आ эт तो कारण देखेंगे कि बहुत सारे कारण था अब देखते हैं हम लोग कारण में तो कारण बात करेंगे कि पहला कारण देखेंगे यहाँ पहला कारण देखेंगे तो आपको पता चलेगा माली कि इसका प्रिष्ट भूमी पहले देख लिजिए प्रिष्ट भूमी क्या रहा प्रिष्ट भूमी तो प्रिष्ट भूमी जब देखेंगे तो मुगल काल में आप जब बात करेंगे मुगल काल में तो मुगल काल में जब बात करेंगे तो आपको वहां देखेंगे कि मुगल काल में भी इस तरह का होता है घटना लेकिन कहीं कहीं होता है जिसे इसका ज्यादा परभाव इंजन जातियों पर नहीं पड़ता है तो आए प्रिष्ट भूमी में जब बात करेंगे कि इसका प्रिष्ट भूमी क्या रहा है इसमें देखेंगे कि दो रहा है इसमें पहला, बुगल समराज, बुगल, बुगल समराज, बात करेंगे, बुरिटिस सरकार, बुरिटिस सासन, बुगल समराज, बुरिटिस सासन, बुगल समराज, बुरिटिस सासन, बुगल समराज, बुगल समराज, बुरिटिस सासन, बुगल समराज, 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 बुगल समर समय में इनका ज्यादा ब्यापक परभाव नहीं पड़ता है किस पर नहीं पड़ता है कोल जनजाती पर इसका नहीं पड़ता है विशेष मतलब परभाव इसका नहीं पड़ता है अब देखते कि मुगल समराज में जदा विसेस इसका परभाव नहीं पड़ता है। सब्सक्रारेस अंगज़् में इसका ज़्यादा परभाव पड़ता है। अंग्रेजो का अंग्रेजो का परता कैसे है आए हम लोग दिखते हैं। कारण के बाद कर रहे थे, कारण, कारण में क्या था? पहला कारण, आप देख रहे थे कि प्रिष्ट भूमी, प्रिष्ट भूमी में बात करेंगे, तो मुगल समराज, मुगल, समराज, इसरा में आ जाएगा आपका, ब्रिटिस, इस, ब्रिटिस, सासन, ब्रिटिस, सासन, आव आते हैं कि क्या है, कि मुगल समराज में, और ब्रिटिस, सासन, काल में हैं, अब मुगल समराज की टाइम में, पोल जन जाती बिद्रो नहीं करता है, क्योंकि ब्यापक अस्तर पर इसका परभाव नहीं परता है, तो साब साब कह सकते हैं, कि इस समय भी मुगल समराज में भी क्या हुआ था, हिंदू, पलस, मुस्लिम, पलस, तीक, यह तीन लोग क्या करते हैं, कि उस समय मुगल समराज में भी, कहां पर आते हैं, जर्खन में आते हैं, छोटा नाकूर के छेतर में आते हैं, वहां बसना शुरू कर देते हैं, तो बसना शुरू करते हैं, यह भी लोग सोसन करना शुरू करते हैं, लेकिन बरे पैमाने पर नहीं करते हैं, इसका ज़्यादा ब्यापक असर नहीं परता है तो यहां भी रहता है इसका ब्यापक असर नहीं पड़ता है इस पे लिख सकते हैं कि ब्यापक परिवर्तन नहीं होता है कि या ब्यापक असर नहीं पड़ता है कब मुगल समराज में लेकिन ब्रिटिस समराज के बाद करेंगे British Samaraj के बात करेंगे तो इसके समय में क्या होता है इनकी समय सासन काल में जब बात करेंगे तो आप सुने होंगे अस्थाइब बंधोबस्त, अस्थाइब बंधोबस्त आप जानते भी हैं 1793 में, कव है ऐसा 1793 में अस्थाइब बंधोबस्त लागु होता है और अस्थाई बंदवस्त जब लागू होता है, तो अपने साथ कई लोग आते हैं, इसमें देखेंगे कि पहला लोग बात करेंगे कि क्या लोग आते हैं, जमिंदार, नए जमिंदार, दुसरा बात करेंगे, साहुकार, साहुकार, इसरा बात करेंगे, महाजन, इक क्या बात करेंगे, करमचारी, सेवाद बात करेंगे, कि पाही, सेवाद बात करेंगे, नियाले की अस्थापना, नियाए बेवस्था, अब ये अस्थाइब बंदवस्थ के साथ, बहुत सारे यहाँ पर्था जो इनके साथ आता है, अब इन लोगों ने क्या करना सुरू करता है, अब जमिंदार जो है, अब हो है क्या है, कि टैक्स बसुनना सुरू करता है, और टैक्स के पामले में जमिंदार मतलब कि क्या करता है कि दुर बहवार करके मतलब इस तरह से सोसन करना सुरू करता है जो जो आदिबासी चाहे जो मतलब जनजाती जो है वो अगर कर देने से इनकार करता है या कर नहीं दे पाता है या काल या उखार के समय या कहिए कि दहल के समय तो आप नहीं दे पाते हैं तो आपको जमीन क्या कर लिया जाता है निलाम कर दिया जाता था और जमीन को निलाम करके बेच दिया जाता था या तो साहुकार के दे दिया जाता था या जमिंदार खुद रख लिया करता था उसके बाद साहुकार था साहुकार क्या था इ जो आदिवासी था उनको खेती करने के लिए कि जो समस्या है उनको पैसा दिया जाता था, एक हजार दिया जाता था, तो मानने कि एक हजार देने पर उसको दस हजार कर दिया जाता था, पढ़ा लिखा बहुत कम हुआ करता था, तो इस तरह से इन लोगों ने सोसन करना शुर किया और करमचारी जो क्या करता था आदिवासी छेतर में जाने के साथ उनकी बहु बेटियों के साथ इज़त लुटना भी और इस तरह से इज़त लुटना साथ-साथ क्या करता था जवरदस्ति कर बसुलना और इस तरह से दुरुवेवार करना तो यह करमचारीयों के काम थ सिपाही भी इसी तरह से सोसन करता था नियाय बेवस्था भी क्या था कि वहां के रहने वाले आदिवासियों का नियाय बेवस्था नहीं मिल पा रहा था नियाय बेवस्था का मतलब क्या है कि अगर कोई भी आदिवासी अगर नियाय जाता है तो उसको नियाय नहीं मिल पाता ता विए और नहीं मिल पाता था क्योंकि इन सबों का इन जमिंदार सहुकार महाजन करमचारी सिपाही का जो बर्चस्विथा ने आले पर था नियाय बेवस्था पर था तो इनहें कोई नैयाय नहीं मिलता था और इस तरह से जब उत तंग हो गय जब चारों तर्फ उनका रास्ता बंद हूगbor लाष्ट में किया बहू बेटियों को भी अन optimistic बेखशा नहीं जाता था उनको इया साहुकार और महाजन बहू बेटियों को भी अपने यहां काम करने पर मजबूर किया और उनके साथ अत्याचार करना का शूरू किया तब इन लोगों ने क्या करता है अंगरेजों साहुकारों महाजणों के साथ जमिंदारों के खिलाफ यानी बृतिस सरकार के खिलाफ too ने क्या कर देता है lijn दोलन छेर देता है जिसको कहते हम कोल विद्रो के नाम से जाना जाता है ये सारा कारण था कि कोल बिद्रो होने का आई ये अब बात करेंगे हम लोग कि इसका और और सारे कारण था जिसके कारण ये हुआ था अब इसके बात करेंगे हम लोग किया तो आप कारण में समझ में आ गया कि कारण क्या क्या था ये बिरिटी सासन के बाद अस्थाई बंदोबस्त ह होने के साथ साथ यह कारण था इसके साथ और सारे कारण में आता है एक और कारण आता है कि अठारा सो बाइस इसवी में यह सबसे कहा जाता है कि पर्मुक कारण में से एक है अठारा सो बाइस इसवी में ब्रिटिस सरकार क्या करता है कि ब्रिटिस सरकार ब्रिटिस ब्रिटिस सरकार अब ब्रिटिस सरकार जो है क्या करता है चावल से चावल से बनने वाला स्तराव पर क्या लगा देता है उत्पादन सुल्क लगा देता है उत्पादन सुल्क लगा देता है क्या लगा दिया जाता है उत्पादन सुल्क लगा दिया जाता है या उत्पादन सुल्क होता क्या है देखिए पहले आदिवासी जो लोग थे वो चावल से सराब बनाया करता था और सराब बना के उनका मुख पेसा हुआ करता था और हारी मातरा में सराब बनाया जाता था औ इससे और खौफ हो जाते हैं अधिवासी लोग के बाद अनकारण क्या है लगान लगान के भी बात करेंगे कि लगान भी एक कारण था लगान भी कारण था लगान क्या था कि लगान जो है वो बरहा दिया जाता है लगान बरहा देने के सासत क्या होता है कि लोग देने पर मज या तो सहुकार ले लिया ठीक ना तोिस तरह से धीरे-धीरे उनका जमीन क्या हो जाता है कि सारा या तो क्या कर है कि अंग्रेज निलाम करकर के जमिंदार निलाम कर रहा है साहुकार ले लिया जो यह देख रहे हैं महाजन करमचारी यह लोग क्या कर लिया कि उनकी सारे जमीन था धीरे-धीरे सारे जमीनों पर इन लोगों का क्या हो जाता है कबजा हो जाता है यहां था कि अंग्रेज क्या करता है उनका जमीन लेके सीख मुस्लीम हिंदुगों को देद दिया जाता है पतलब कि क्या करने के लिए खेती करने के लिए और इस तरह से जब उनका जमीन जब छिनने लगता ह तब उन्हा दिवासियों ने क्या करता है? आंदोलन करता है. यह सारे कारण था यह कोल बिद्रो का. तो आपको समझ में आ गिया होगा क्या कोल बिद्रो क्या हुआ था? कोल बिद्रो के कारण क्या था? ठीक ना? इसका परिनाम क्या हुआ? कि कोल बिद्रो का परिनाम यह और यह आंदोलन कहा जाता है कि यह आंदोलन रुक रुक कर बात करेंगे तो यह 1848 तक चलते रहता है। अगर पुछा जाएगा तो दो चार चीज है जो आपको पूछा जाएगा कि कोल बिद्रोह कब हुआ तो आपको याद होगा 1831 से लेकि 1832 में इसका नेता कौन था है नेता के बाद करेंगे तो बुधु भगत या वुद्धो भगत कहेंगे वुदु बढ़ने के बाद इसका निर्थित भोन किया था गंगा नरायन किया था या कहां रॉणाहोना वी समझ में आ गया ओगा कि और यह तो यह अंधोलन को दवा दिया जाता है किना के रहता है अब यहां आपका कोल बिद्रो था आए हम लोग परहेंगे आज इसके आगे हम लोग परहेंगे संथाल बिद्रो के बारे में तो संथाल बिद्रो के बारे में जब हम लोग परहेंगे तो संथाल बिद्रों के बारे में आप तो जानते होंगे कि संथाल बिद्रों भी कहां से समंधी था वो आप जानते भी होंगे कि वो भी जहरखंड से समंधी था